नुश्कार आप देखने अदर नियूस नाओ मैं हूँ रुहारी होम गार्ड्स किस तहां से पनी व्यथा प्रकट करते हैं ये तो सोशल मीडिया में लोग बखुवी जानते हैं लगातार सवाल करते हैं आखिरकार हमाले लिए कोई नीती जो है या हमें मारने की एक साजिश रची जारी है एक ऐसो ओर्डर आता है कि पहले तो ये इंतजार कर रहे होते कि रेगुलाइजेशन का कोई ओर्डर है लेकिन ये बिल्कुल हटकर था और एकदम ये कहा गया कि आप मोत के मुँ में अगर जा रहे हैं भेजने खुद रहे होते हैं लेकिन आप मोत के मुँ में जा रहे हैं तो उसके बाद आपको अगर कुछ होता है ना तो आपके परिवार को कंपनसेशन दिया जाएगा ना आपको दिया जाएगा आप यही कहलाए जाएंगे के वोलिंटियर तोर पर कोविड के इस समय में तमाम होमगार्ट सेवा कर रहे हैं कमला जी है मेरे साथ लगातार आवाज बनती है होमगार्ट के और जमु कश्मीर में एक ऐसी महिला भी है जिन पर बहुत विश्वास करते हैं Home Guard जिन से जानने कोशिश करेंगे किस तहां का वो order था और किस तहां से यहाँ पर एक दम से वो खलाहट जो है वो सामने आती है कि आखिरकार जबो कश्मी का प्रिशासन क्या चाहता भी है या नहीं चाहता है कि Home Guard का भविश्य उजवल हो कमला जी सबसे पहले आप हमें बताइए कि वो कैसा order था जिसने कहीं न कहीं यहाँ पर हल्चल सी मचा दी तमाम Home Guards में कि आखिरकार प्रिशासन क्या सोच रहा है मैं सबसे पहले मैं आपका और आपके चैनल का दन्यावाद करूंगी कि एक सोचल मीडिया यह जो एक गरीव जनता की आवाज कहीं एक एडमी सेशन चलो एडमी सेशन तो सरकार तो इदर है यह सिर्फ नाम की एडमी सेशन और हो है तो बखी दर तो राज पता नहीं किसका चल रहा किसका नहीं वो तो ही नहीं मैं मैं आपको कहना चाहती हूं कि आज हम कहने में तो बर्दी दारी है कि हमने बर्दी पहनी हुए लेकिन इस वक्तों जो बुख मरी की शिकार पे हमारे होंगार्ड खाने पे मुमताज है खाने खाने पर मुमताज हुए कि कहने में इन उनों जुनी प्याम पहनी है तो उनको काम सकाम कि इस चीज की जुरूरत है जे तो सब्सक्राइब सेलरी लेते हूंगे लेकि मैं कुछ दिन पहले चोबीस अपरल को एक आडर आता फिर उसको गहरा मेई को भी आता है कि आपको कोविड में ड्यूटी लगा जाए मैं जब हम तो हमें कुड सब्सक्राइब और निकालो कि हममें ड्यूटी है तो ड्यूटी जाने के लिए यस मस्पमस की ब eyeliner जहां पर आерьूर्मंट को कलहम करेंगे क्या होम कार्ड के जवानों के साथ हमारी मैं बोलती है कि इस सरकार जो इस करोना काल में लोग इतनी सेवा करर रहे हैं बढ़ च Object कर बाहर की देखो सीवर सुसाइटियं की सेवा रही है सब सुसाइटियं लोगों को दान और अन। हर चीज ум को ला रही है कि कितना कुछ उनकी जहां तक की जगों पे तो बच्चों की फीस ही दी जा रही है इतने लोग दर्म कर रहे हैं काम कर रहे हैं अच्छे काम कर रहे हैं लेकिन इधर एक हमारा डपार्टमेंट ऐसा है जहां पर मैंने मूलती जह हमारे डीजी साब का अडर नहीं थ तो लिखा है कि आप जाएंगे जितने भी कंसर्णी होस्पिटल है गोर्मेंट के बढ़े बढ़े बहां पे आपको ड्यूटी लगाई जाएगी कोविड पैशेड़नों के साथ है साथ में उसके बाद आपको इनको अक्सीजन का क्वी देना पड़ेगी सब कुश्प सेवा क करना मैं हमारा काम है हमने जुनी फार्म डालिया हम उस पे लिए अत्राज में कि हम ड्यूटी ली करेंगे लेकिन परिवार आपका है परिवार हमारा भी है बच्चे भी है सब कुश है डिपार्डमेंट तो हमें निकारता होगा कि मारने की तादाद पर तुला हुआ है ले जो लोग इतने सावसे संखर्ष कर रहे है कि हम जो है आगे बड़े हमारा परिवार आगे बड़े और हम जो है तरक्की करें आप हमेशा कहते है कि तरक्की के रास्ते जमो कश्मीर में खुलते नजरा हैं लेकिन लगतार धरने किये परदर्शन किये थालिया भी बजाई थी इनोंने और को टोरे लेकर भी घर से बाहर निकले थे कि अब अन के लिए भी परिशानी हो रही है वहीं इस तहास एक फर्म हो यहां पर आना है और वोलेंटरी तोर पर आपको यहां पर आते हुए यह बताना है कि हम जो है देश की सेवा के लिए आगया है फोमगाट्स कभी भी पीछे नहीं हटे हैं कमला जी अभी भी तो आप काम कर रहे हैं अभी भी क्या प्रिशासन को या सरकार को दिखना ही र पर बाते की जाती है कि आप अपने अपने जो एरिया है यहाँ पर कह दीजए कि आपको पूरी तरह से करना है और आप अपने जो एरिया के हों गाड जोन के यह मनवाई यह साइन करवाई यह कि वॉलेंटरी तो पर आ रहे और मोथ होती है तो हम जिम्मधार नहीं है तो मतलब यह किस तहां का फिर्मान था कि आपके ही मोथ के दस्तावेज़ों पर पूरी का से दस्तकत कराई जा कि यह हो चाहिक उद्धर जाएंगे जैं हॉश्पिटल हो में तो जब इनका उद्धर जाएंगे तो उद्धर जहां भी आप जाओगे तो उन्होंने पहले ट्रस्तों करना यह हमारा इनकी पूरी साज़श्टिब करना था यह मिले हुए था पूरे ड़क्टरों के साथ ही तो यह बहुत बड़ा इन्हों ने बनाया हुआ था इसमें कि इनको ने बर्थी करेंगे हम जब भू मलाजम आपके पास सतर हजार से लेके एक एक लाखर प्या सेलरी ले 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 लिया आप उनको नहीं बेज रहे हो लेकिन मेरे हों गार के जवान जो विचारे एक इस वक्त बर्दीदारी में वो खाने खाने पर मबताज हैं इतनी सालरी आपको देते हैं कि जो इनको लगा कि आप ये काम करने के लिए बिल्कुल सही है मैं 2700 शर्म की बात है कि एक बेल्ट फोर्स के अंदर स्था है मैं मैं बही कहना चाती हूं कि अगर सुप्रीम कोड की कोई जज बैटाती है तो गोर्मेंट का एक रूल होता कि उसको 24 गंटे के अंदर इप्रिमेंट करना पड़ता है जहां पर 6 साल मैं 6 साल का पीरड हो गया है मानिये परदान मंत्री जी से भी हमने बड़ी अपीलने की चाहे वो हमारे होम मिनिस्टर है जितने भी है मैं इदर से देख पे घरव करती थी कि ड़क्त साब को मैंने भी बड़ी वार मैंबरेंडम भी दिये मिले और हमने इनको बूड की मैं इतनी इस वक्ति इतनी स्पोर्ड की मेरे सांभाकड़ूवा के लोग ड़क्त जितिंदर सिंगें आफिस में 2000 फारा में गए मिलने के लिए 2009 अगे उधर तो उनको एक लोकल लोग तो उनको मिले नी दक्के मारके उनको बाहर निकाला गया वह लोग सुनाते है जारे ऐसे उसके बाद मैं बीजेपी आफिस में गे जहां जेंडेवला रूव भाहां पिर निया अफिस आप लोग दोर से भी हमें किसी ने नी बुलाया कि एक बंदा आपको बगवान में इतनी कुरसी इतनी बड़ी दी विए आपको बिठाया हुआ है चलो काम होने आप उनकी रिस्पेक्ट को करिये उनको बिठाइए तो सही उनसे पूछिए कि आप इतनी दूसे हैं आप उनकी दुमारे आप नमाइदो हमारा काम आपके पास जाना आपका क आपके हम आपके मारे नहीं आतना है घिरित हैं इंको होमगार वालो ने बहु को बूला कि इससे हमारे बो जो पहले बाले बुरे दिन थे बोई अच्छे थे जिस वक्त तेल जो देशी हम खाते हैं गर की सब्जी का तेल वो 67 रुपीज था आज वो 200 रुपी लो गया इससे अच्छे दिन कौन से हमारे लिए आएगे पेट्रोल देखो 17 रुपी था तो आज वो सो सोका हो गया शटक लगाने पर आ गया तो वो अच्छे दिन आ गये हमारे उस वक्ता हमें 400 रुपी का गैस लंडर मिलता था आई नो सो का मिल रहा है यह हमारे कितने अच्छे दिन आये है इससे बढ़िये दिन और कौन से आये है जही इतनी महंगाई इसे ऐसे सांसत थे चर्चा का मोका मिलता है सांसद है और संसद में चर्चा का मोका मिलता पूरा देश देखता है विधान सभा को एक राज्य देखता है कि अंदर श्वासित परदेश देखता है लेकिन उसको तो देश देखता है कि इनके इलाके की क्या समस्य और अगर यह तने लाखो वोट लेकिन हमारे राज्यसाबा के मेंबर शम्षेर सिंग मनासी मैंने उनको भी मेंबर रंडन दिये जूबल जी को भी तो इनको हमने बड़े मेंबर रंडन के अगे बीचे घूमती लिए लेकिन इनके लिए तो वह कागज है उसी वक्त जे रद्डी की टोकरी में फ्याग देते हैं जहां पर इनकी अपनी बात आती है जहां पर बोड़ बैंक देखते होंगे तो बहां पर जह सारा अपना करवाते होंगे लेकिन मैं बोलती है कि जमू के लिए कौन सी ड्पेलमेंट हुई है भो भी हमें ने प्ता जहां हुमगाड़ की तो जो इन्होंने की है नवह तो मैं बोलती है बगवाण आने वाले टाइम में हम सोच समझ के हजार बार सोचेंगे बोर्ट देने से पहले कि हमारे लिए कोण अच्छा है ही का हमारे मामिया परदान अच्छा परशानी नहीं तक उन्होंने टाइम दिया उन्होंने सेंटर में फोन किया इधर वी किया जहां तक था कि इनका अडर हो जाएगा अभी उदर लेक्षन चल रही है बेस्ट बंगाल में सबी बीजी है उसके बाद ले जाए तो चलो मैं बोलती वह कोड़ भी एक अगर बहुत जरूरी है लगता है कि भाजपा के लिए सकता बहुत जरूरी और उस फोम गाड की सुरक्ष्य जरूरी नहीं है जो आज अगर यह लोगी कहता है मैं तो आप इसे कहूंगी कि हमने कल भी यह तस्वीरे दिखाए थी कि आप वहाँ पर मौजूद थी भारत मातर चोंक में नाके पर डूटी दे रहे थी हर एक वक्ति को बोल रहे थी टेस्टिंग करा लीजे तब देश के लिए एक तरहां से आप लेखेदार लेकिन चुनाव के लिए क्यों याद आ रहे हैं बहुत है और अगर आपने करना नहीं करना घुटा तो आप जमूकिश्मीर से वंगार को ऐसे करना अप जहर के लगा आपने स्लोप आईजन दिया वो क्यों दे रहा आप इनको पालसी खतम कर दो ना क्योंकि बहां से इनको क्रोडों पेकर फंड साथा है तो वो पालसी कैसे खतम करेंगे एक मैं देखो हमारे देपार्मेंट में अगर कोई अच्छा फिस सरा आएगा ना उसको तीन छे महिने में ट्रा सब्सक्राइब के लिए कताबी कीड़ा बनता रहेगा लिखता रहेगा उसको दस-पंद्रा साल इधर से हिलाएंगे नहीं उसको नहीं हिलाते हैं जेव कौन सी साज़ेशा हमें खुद नहीं पता चले तो मैं कहना चाहती माननिय परदान मंत्री जी से देखो अभी शे साल कि हमने तो 25 साल पूरी उमर मैं 25 साल एक पूरी जिंदगी होती है आज हमारे बच्चे भी पूछते हैं आप कब रागलर होगे आपको कब सेलरी मिलेगी कब आपका विश्या सुद्रेगा बच्चे भी पूछते हैं सारे तो इनको सरकार के लिए तो बड़ी शर्म की बात ह हमारे पीम साफ 2014 में मैं जड़ ओधंपूर में आए उन्हों ने खुद है हमारे साफ जे प्रामेज की गया आई जो लिन नेता हमें उन्हों रैलियों में लेते थे बीड़ जमा करते थे बोर्ड नेता आज हमारी वाज़ पीम तक क्यों नहीं पुंचाते हैं बड़ा सवा देखे निकालते हो जहां कुटे मगर लगा हो गए जहां आप उनका फोन नहीं उठाएंगी जे चीज़े कहां पर मैना रखती है आप बोलते देखो जमू किश्मीर में बोलती तो 377 हमें तो कोई फायता नहीं होगा हम पहले से नहीं बगतर हो गया अब देखो मंदरों को बन गया पहला बना टोल पलाजों को शेहर अब बन गया दारू का शहर जह मुशूरिया है कि यह तीन काम इननों बहुत बढ़िया की है हमारे जमू किश्मीर में समार सीटी के आप जगा जगा पर बोल लगा रहे है क्योंकि इनको क्रोड़ों पे की वो कमिशना नहीं है न का अब को अब को नुखनों को अजस्ट करो जिन लोगों को बगवान ने इनको पड़ाया लखाया सब कुछ आ हम उसके जरूरता है जह तोड़े सुञद को मन की बात है हम भी कि बड़ी रिकार्डिंग करका के बेशती हैं मैं मौलती है हमने वो साथ साल से इनकी बांगी बात सुनेंगे क्या इनकी इदर के जो हमारे नेता वो मन की बात उदर तक नहीं पुछा सकते हैं जागर जे जाते हैं साव मुद्दे करते हैं एक सुप्रीम कोड का आडर है बड़ी तोई मैं देखो आब मैं कहती हूं हमारे लगी सावाय चलो इन्हों ने देखो मुबाइल टीचर थे उनका वी ने किया अच्छा काम कर रहे हैं मैं नहीं उनको बोलती हूं कि अच्छा काम कर रहे हैं उसके बाद इन्होंने अभी एनने चारह मेल देते 17 परसेंट ही बड़ाया उनके दोई हो गया देखो जो सिन लदाग में थे उनका 100 परसेंट बड़ा जो जमू किश्मीर में थे उनको 70 परसेंट चलो बड़ाया थोड़ा की या हम भी बोलते हैं कोवीड की बज़ा से जो जी दी पी बोवी दोन है दो बातनी ना इतनी वी दोना जमू सब्सक्राइब के अंदर दिये उनके बच्चों को इन्होंने मैं बोलती कोई 10,000 प्या भी कठा करने हैं कफण के पैसे तक नहीं दिये उनको सरो के इसने उनकी बीवियों को दिये चलो बचार हो नहीं कुछ सथाई सका 28 वक्त जो करोना में का जाते जिसके चोटे-चोटे सब्सक्राइब कर सकते हैं बाहर की स्टेटे हैं हर होमगाड का मैं 25 लाख 30 लाख पचास लाख इंशोरेंस हुआ होता पी भी आफ भी कार्ट है और उनको आगे जब अब देखो कुछ स्टेटों में जो है मैं पैंचन भी लागू हो गई है बेस्ट बंगाल लोग बोलते ह केजरिवाल को बोल रहे हैं केजरिवाल केजरिवाल ने में होमगाड को 33,650 रुप्या दिली के अंतर भी मिल रहा है जूटी के अदर आप वही दीजिए चंडी गाड़ है 38 तो जाएं पचास लाग का इंशोरेंस है पॉंडी चेरी अंडो बार निको बार दादरा हमें अगर अगर आप हमारे अल जी साव आई हुए आप उनके पास ही बात करो सिर्फ फोन पर पहो ने से क्या बता हमें आप अप ओदर मला रहे हो कहीं और मला रहेँ हो जहीं पर मुझे तो ही डोड़ होता इंके ऊपर अब जो साथ साल में इनोंनों बिश्वास कोई हैं न तो में आया पहली सरकार में नहीं आया था 2015 में तो मुझे पूरी में यह थी कि जी सरकार एक सुप्रीम कोड मैडम सुप्रीम पावर है जब हम को कहीं इंसाफ नहीं मिलता तो मंदर मस्जिद गुर्द्वारे कहीं पर भी जाते हैं तो सरोच्य नाले हिंदोस्तान की सर्फ से साथ हर जगा पर कोई मैं बोलती ही इनका छोटे से लेके बड़ सन्तुरी शाहे 2-5 सर्फ कुछ नीं कि नहीं की क्या सब्सक्रान कुमीर 3-». तो पहले इनको खत्म करते हैं क्रोना की वायर की बज़ा से इन्होंने बहुत बड़ा प्लान बनाया था हम लोगों को खत्म करने का मैं जह 100% का मैं बोलती ही बगवान उपर वाले की दिया कि हमें जो बगवान ने बुद्धी दी जे लोग डिवटीवटे नहीं आज तक तो इसीलिए मैं माननी परदान मंतरी जी को और माननी हमी शा जी को और हमारे ऑलजी साहाब और मैंड़े हैं उपके मेदिय को मेडिया के द्वारा देते दे पीघौड से 10 अपॉल बर्दी के नाम पे हमारे साथ जई बिश्वास उगात मत करिया अगर आपने हमें बर्दी दिया हम बर्दी की कदर करते हैं लेकिन बर्दी डालकर हम खाने खाने पे ममता जया हमारा परिवार इस वक्त कून से दोर में गुजर रहा है तो आप हमें कमई उसकम 30,000 सेलरी और 50, हमारे बच्चों का क्या बभ country करें कि अर्व को यह बोर्मैंट से आज तक हमें करते हैं हज यह दूंट्या आती हम लोग प्रेजिदेंट पुंच का उसको परसन चोह थे किसी ने आनलाइन पर लिया मेडिया बाले ने मुझे भी लिया आनलाइन पर और वह सोचलिस्ट भी थे कोई एक तसील दार थे एक अड़ बगड़ने और जो बीज़ेपीग वाला है वो लड़का है पताने अमन दावर पतान थे क्या उसका नाम था वो बोलता जो फिछ से कारों ने पाप किया है जो बैक डोर इंट्री यह मैं हमें बोर्णे बर्ठी किया हम कूण से पिछली सरकारों ने किया यहां पहले बहुतंब बंदे की रिस्पेक्ट करो एक लोगों की रिस्पेक्ट परो इन लोगों को आपको बोड़ देंगे, जो हमारा काम करेंगा अब उसको, नहीं तो इनकी भी बहु हालत करेंगे, मैं बोलते हैं कि जैसे इनकी हो रही है, बख्की स्टेटों में भी तकरीब आपने देखी लिया, अब मोदी जी के नाम पर फितने गोड़ मांगेंगे, आप अपने लाम प सप्रीम कोर्ड का, ना जूटी का, ना कुछ जैसे, इन्होंने हमें जेवनी आपके पूछा कि आप करोना में इतनी ड्यूटी का रहे हैं, किसी को के लिए, मौस्क, सेंटाइजर कुछी नहीं, मैं हम आपने पिछले साल भी देखा है, इस साल भी, जे तो भी आईपी कुर अमीर नहीं कर सकता, आप लाखो क्रोड रुपे कमाओ, आप देश की सेवा नहीं करोंगे, आपके बच्चे असी के अंदर बैठके पढ़ेंगे, लिखेंगे, बड़े-बड़े बार फारं तक काल्जों में पढ़ेंगे, हमारा बच्चा तो गोर्मार स्कूल में नहीं प सब्सक्राइब करना नहीं करना इन्हों सिर्फ रात और रात जहां पर नोट बंदी हो सकती है, जी एस्ती हो सकता है, कोई तीन सो सकता तूड सकती है, पैंती है तूड सकती है, तीन तलाग रात वहां सोय होते हैं, सुवार कुनू ना चकता, लेकिन होम गाड का 6 साल से सुप्रीम कोड का आडर आया हुए, बो आपने क्यों नहीं इप्लिमेट की है, इसको में, बो भी सुप्रीम कोड का आडर है, इसको क्यों नहीं इप्लिमेट कर रहे हैं, बो तोहीं कर रहे है, तो मैं जही कहना चाहते हो है, हमारे जितने जमू डिजन के होम गाड है, मैं जे खुद गशी करने पर मजबूर हो गया, जाए जमू किश्मीर के जितने भी होम गाड है, वो सब्सक्राइब करते हैं, लड़के अभी कुछ पूंड करते हैं, मैं इतने मजबूर हो गया, इतना रो रहा है, रात को वो आई टी वीविव के साथ बाडर के ड्यूटी करता है, खनूर का लड़का, और आभी मैं आपकी उसको आपकी आपको उसकी वीडियो दिखाती है, बोलता है, मैं जब और रहा है, बोलता है, मेरे बच्चे मुझे पूछते हैं, पापा, हमारे आपका पर्मनेंट होगे, तो हमें भी अच्छा बो मिलेगा, तो बहु भी बचारा मोदी जी के अपील कर रहा है, मोदी जी, आप तो आपने मान की बात रोज सुनाते हैं, हमा हमारा जो होम डबार्डमेंट है, बो भी उनके अंडर है, मैं उनसे जहीं अपील करूँगी, सर कभी जंगू किश्मीर की होम गार्ड कर भी कोई थोड़ी सी रहम करिए, इनको सुप्रीम कोड की जज्जमेंट और जूटी का जो आडर है, इसको इपलिमेंट करिए, दन्य से भाजपा कहती थी कि मोधी सरकार आएगी, तो दिन जो है आपके बदर जाएंगे, पहले बुरे दिन चल रहते, लेकिन अच्छे दिन जरूर आएंगे, लेकिन इस बार भी विश्वास घात ही हुआ, और इस बार भी कोई भी नेता इन के लिए सामने नहीं आ रहा थी, युवी बनारे मसेट एट रहते देन इस नहां सो भूसरो हानी कि रपको तो